बहुत समय पहले की बात है, काशीपुर नामक गांव में सुजाता की 5 बेटियां थीं और वह अपनी पांचों बेटियों के साथ एक छोटे से किराए के घर में रहा करती थी। सुजाता के लिए पांच पांच बेटियों का पालन पोषण करना कोई आसान काम नहीं था, बहुत मुश्किल था। लेकिन वह एक माँ थी, इसलिए वह सभी कठिनाइयों का, मुश्किलों का सामना कर कर अपनी पांचों बेटियों का पालन पोषण कर रही थी, उन्हें पढ़ा रही थी ताकि उसकी पांचों बेटियां अपने पैरों पर खड़ी हो जाएं। मम्मी देखिए ना, मेरे सारे सूट खराब हो चुके हैं, कॉलेज जाने में भी शर्म आती है, सूट दिलवा दीजिए ना। और मम्मी मेरी सैंडल भी पूरी तरह से टूट चुकी है, 10 बार मैंने उन्हें जोड़ लिया है लेकिन अब जोड़कर भी काम नहीं हो सकता। टूटी सैंडल पहनने की वजह से मेरे पैरों में छाले भी निकल कर आ गए हैं। मम्मी सैंडल दिलवा दीजिए ना। मम्मी मम्मी मेरी तो स्कूल की फीस जमा होनी है, 2 महीने हो गए अभी तक स्कूल की फीस जमा नहीं हुई। और मम्मी मेरी यूनिफॉर्म आनी है, बहुत ही ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, जूते भी आएंगे और बैग भी। और मम्मी मेरी भी फीस जमा होनी है। अरे आराधना बेटा, तुम क्यों शांत बैठी हो? तुम्हें भी कुछ चाहिए तो बता दो। तुम्हारे चारों बहनों ने तो मुझे बता दिया है कि उन्हें क्या क्या चाहिए, लेकिन तुम चुपचाप एक तरफ शांत बैठी हो, बस सबकी बातें सुने जा रही हो। क्या हुआ, कोई परेशानी है क्या? तुम्हें सूट सैंडल कुछ नहीं चाहिए? मेरी प्यारी मम्मी, मैं जानती हूँ कि आप ऊपर से मुस्कुरा रही हैं, लेकिन अंदर से बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं। हम पांचों बेटियों का पालन पोषण करना, उनकी छोटी मोटी ज़रूरतों को पूरा करना आपके लिए कितना मुश्किल होता है, हम अच्छी तरह से जानते हैं। आप कितनी मेहनत करती हैं तब जाकर चंद रुपये कमाती हैं और वो यूं ही ख़त्म हो जाते हैं। मत देखना, हम पांचों बेटियां एक दिन आपकी ये सारी मुश्किलें और परेशानी ख़त्म कर देंगी। अरे मेरी समझदार बिटिया आराधना, बस तुम अपनी पढ़ाई पर फोकस रखो। जब तुम अच्छी शिक्षा प्राप्त कर लोगी, अपने पैरों पर खड़ी हो जाओगी, तो हमारे यह बुरे दिन भी ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए तो मैं अपनी पांचों बेटियों को पढ़ा रही हूँ पाई पाई जोड़कर। अच्छा ठीक है मेरी प्यारी बेटियों, मैंने तुम सबकी फरमाइशें सुन ली हैं। 2 दिन बाद मुझे पगार मिलेगी और मैं मालकिन से कुछ पैसे उधार भी ले लूँगी और तुम सबको जो चाहिए वो दिलवा दूंगी। अच्छा, अब मुझे काम पर जाने के लिए देरी हो रही है। सुजाता अपनी पांचों बेटियों को ऐसा बोलकर काम करने चली जाती है। सुजाता जिस घर में काम करती थी वहां जाकर हमेशा की तरह काम करती है। आज सुजाता की मालकिन की बेटी हॉस्टल से वापस आती है और वह सुजाता को देखकर उसकी बहुत ही ज़्यादा इंसल्ट करती है। एक्सक्यूज मी, मुझसे ज़रा दूर रहो, तुम्हारे अंदर से बदबू आ रही है। पता नहीं गरीबों को पानी भी क्या पैसों में मिलता है, नहाते क्यों नहीं है तुम लोग, कितने ज़्यादा गंदे हो, कितनी बदबू आ रही है। मैंने मम्मी से एक बार नहीं 100 बार कहा है कि नौकर भी अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से रखा करो, लेकिन नहीं, पता नहीं कहाँ कहाँ से गरीबों को उठाकर लेकर आ जाती हैं। मेरी बात कान खोल कर सुन लो, कल से नहा कर आना और यह साड़ी भी चेंज कर कर आना। आए बात समझ में? अब खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रही हो? तुम्हारी आरती उतारूं क्या? वो बिटिया, मैं आपसे पूछ रही थी कि आपको कुछ चाहिए तो बता देना, आपके लिए मैं तुरंत बना दूंगी। मेम साहब ने कहा है कि आपको भूखा नहीं रहने देना। बताइए आप नाश्ते में क्या लेंगी? ओह हेलो, मैं तुम जैसी नौकर गरीब की बेटी नहीं हो सकती, इसलिए मुझे बिटिया कहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैम साहब बोलो मैम साहब, क्योंकि मैं तुम्हारी मालकिन की बेटी हूँ। आई बात समझ में? और आज तेरे अंदर से बदबू आ रही है, इसलिए मैं तेरे हाथ का कुछ भी नहीं खाने वाली। जो तेरा काम है साफ सफाई का उसे कर और निकल यहाँ से, और कल को नहा कर आना, तब कुछ खाऊंगी। मैंने पिज्ज़ा ऑर्डर किया है, वो आने ही वाला होगा। निहारिका की यह बातें सुनकर सुजाता के दिल को बहुत ही ज़्यादा ठेस पहुंचती है कि एक छोटी सी बच्ची वह उससे किस तरह से बात कर रही है, उसकी किस तरह से इंसल्ट कर रही है। लेकिन सुजाता यह कड़वे घूंट शरबत की तरह पी लेती है, क्योंकि उसे यहाँ पर काम करना था। लेकिन निहारिका बहुत ही ज़्यादा घमंडी और नकचढ़ी थी, वह चाहती ही नहीं थी कि सुजाता यहाँ पर काम करे, इसलिए वह अपनी माँ के रूम में जाती है और अपनी माँ का एक कीमती शोपीस गिराकर तोड़ देती है। यह सब कुछ करते हुए सुजाता देख लेती है और वह निहारिका से कहती है, यह आपने क्या किया? आपने इसे जानबूझकर क्यों तोड़ा? यह तुम्हारी माँ का पसंदीदा गिफ्ट था। क्या हुआ? घर में इतना शोर क्यों मचा रखा है? क्या टूटा? यह क्या? मेरा ये शोपीस किसने तोड़ा? कैसे टूटा? सुजाता, तुम अच्छी तरह से जानती हो ना यह शोपीस मेरे दिल के कितने करीब है, कैसे टूटा ये? मैम साहब, मैं तो यह जानती हूँ कि यह तोहफा आपके लिए कितना ज्यादा कीमती है, लेकिन शायद आपकी बेटी नहीं जानती, इसलिए इसने इसे जानबूझकर तोड़ दिया। पता नहीं क्यों, मेरे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा। मम्मी, यह गरीब नौकरानी कितनी ज्यादा छोटी है, देखिए आपके सामने खड़े खड़े कैसे आपकी बेटी के ऊपर इल्जाम लगा रही है। भला मैं आपका यह शोपीस क्यों तोड़ूंगी? मुझे क्या मिलेगा आपका शोपीस तोड़कर? मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि आपकी बहन ने आपको ये शोपीस दिया था और आप इसे कितना ज्यादा पसंद करती हैं। मम्मी, यह नौकरानी छोटी है, आपके सामने ये मुझे बुरा बनाकर दोबारा से हॉस्टल भिजवाना चाहती है। मेरा काम भारी पड़ रहा होगा ना, इसलिए मम्मी इस नौकरानी को अभी के अभी निकाल दीजिए। अभी तो आपसे ये झूठ बोल रही है, पता नहीं कल क्या क्या बोलेगी। सुजाता, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी के ऊपर झूठा इल्जाम लगाने की? तुम एक गरीब नौकरानी होकर मेरी बेटी के ऊपर इल्जाम लगाओगी? होश में तो हो। मेरी रूम की सफाई तुम करती हो, इसलिए इसे भी तुमने ही तोड़ा है और तोड़कर मेरी बेटी के ऊपर इल्जाम लगा रही हो। जानती भी हो यह कितना महंगा है? अपनी सारी उम्र की कमाई भी मुझे दे दोगी तब भी भरपाई नहीं कर पाओगी। निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ मेरे घर से। मैं कोई दूसरी नौकरानी रख लूंगी और तुम्हारी पगार का भी एक रुपया नहीं मिलेगा।
निहारिका बेटा, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, तुम्हारे पैर पकड़ती हूँ, कृपया करके अपनी माँ को सच बता दो। यह शोपीस मैंने नहीं तोड़ा। तुम जैसा कहो कि मैं वैसा करूंगी। एक दिन में 4-4 बार नहाऊंगी। तुम मेरे साथ जैसा व्यवहार करोगी मैं वैसा सहन कर लूंगी, लेकिन मुझे यहाँ से मत निकालो। यहाँ पर काम कर कर ही तो मेरे घर का चूल्हा जलता है और मेरी बेटियां पगार आने का इंतजार कर रही हैं। उनकी छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा करना है, घर में राशन भी भरना है। कृपया करके निहारिका बेटा अपनी माँ को सच बता दो, सच बता दो। सुजाता निहारिका के सामने बहुत रोती है, गिड़गिड़ाती है कि वह सच बता दे, लेकिन वह तो चाहती थी कि उसकी माँ सुजाता को अपने यहाँ से काम से निकाल दे और उसका यह मकसद पूरा हो जाता है। निहारिका और उसकी माँ बेचारी सुजाता को अपने घर से धक्के मारकर निकाल देती हैं। सुजाता के इतने दिन की मेहनत के पैसे भी उसे नहीं मिलते। सुजाता बहुत ही ज़्यादा दुखी होती है। हे ऊपर वाले, यह मेरे साथ क्या अनर्थ हो गया। मुझे नौकरी से निकाल दिया गया और मेरे पूरे महीने की मेहनत का एक रुपया भी मुझे नहीं दिया गया। हम गरीबों के साथ ही ऐसा क्यों होता है? क्यों यह अमीर लोग हम गरीबों को इंसान क्यों नहीं समझते? हमें ऐसा क्यों समझते हैं जैसे हम इंसान ही ना हो, कोई कीड़ा मकोड़ा हो जिसे यूं ही पैर के नीचे लाकर कुचल दो। अब मैं अपनी बेटियों का पालन पोषण कैसे करूंगी? सपना को कपड़े चाहिए, काजल को सैंडल, नैना सुनैना को स्कूल की फीस, यूनिफॉर्म, ये सब कैसे होगा? घर में राशन भी बहुत कम है। अब क्या होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। सुजाता यह सब सोच सोचकर बहुत ही ज़्यादा फूट फूट कर रोती है, क्योंकि वह अच्छी तरह से जानती थी कि उसे आसानी से नौकरी नहीं मिलेगी और अगर नौकरी नहीं मिलेगी तो वह अपनी बेटियों को क्या खिलाएगी, कैसे पढ़ाएगी, उनका पालन पोषण कैसे करेगी। यह सब सोचकर वह बहुत दुखी हो रही थी कि तभी एक तेज रफ्तार से गाड़ी आती है और सुजाता को टक्कर मारकर चली जाती है। बस सुजाता की मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। घर में थोड़ी जो जमा पूंजी रखी थी वह सब उसके इलाज में लग जाती है। मम्मी, आपको पता है, निर्मला मौसी बता रही थी कि आप सड़क के बिल्कुल बीचों बीच चल रही थी। वो तो शुक्र है ऊपर वाले का कि आपको ज़्यादा चोट नहीं लगी। अगर आपको कुछ हो जाता तो हम पांचों बहन आपके बिना कैसे रहते, आपके बिना कैसे जीते। माँ, क्या हुआ है, आप क्यों रो रही हैं? मेरी प्यारी बेटियों, मुझे माफ़ कर दो। मम्मी, अब आप कुछ बताएंगी भी या नहीं? बस आप हम पांचों बहनों से माफ़ी मांगे जा रही हैं। क्या हुआ, कुछ तो बताइए। हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि आपने किन किन कठिनाइयों का सामना किया है, लेकिन आप इतनी परेशान कभी नहीं हुई जितनी आज हो रही हैं। क्या हुआ, बताइए तो। मेरी प्यारी बेटियों, जहाँ पर मैं काम करती थी वहाँ से मुझे निकाल दिया गया है और उन्होंने मुझे मेरी पगार भी नहीं दी।
और ऊपर से मेरा एक्सीडेंट भी हो गया। जो घर में थोड़ी बहुत जमा पूंजी थी वह सब मेरे इलाज में लग गई। अब मैं तुम्हें कैसे खिलाऊंगी, कैसे पढ़ाऊंगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं तो चारपाई पर बैठ गई, अब क्या होगा, कैसे होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। मम्मी आप परेशान मत होइए, आपकी एक नहीं दो नहीं पांच पांच बेटियां हैं और आप पांच पांच बेटियों के होते हुए इतनी ज़्यादा दुखी हो रही हो। मत रोइए, अपने आंसू साफ कर लीजिए। आपको पता है, मेरी एक दोस्त बता रही थी कि शहर में एक फैक्ट्री में 5 लोगों की ज़रूरत है, तो बस हम पांचों बहनें शहर जाएंगी, वहाँ काम करेंगे और अपना और आपका ख्याल रखेंगे। मगर बेटा तुम्हारी पढ़ाई, उसकी आप चिंता मत कीजिए, जब काम करेंगे पैसे जोड़ लेंगे तो अपनी पढ़ाई भी कर लेंगे। फिलहाल बस आप अपनी सेहत के बारे में सोचिए, अपना ख्याल रखिए। कल सुबह ही हम पांचों बहन जा रहे हैं। सुजाता के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है कि उसकी बेटियां इतनी ज़्यादा समझदार हैं कि वह मुश्किल वक्त में अपनी मां का साथ दे रही हैं। वह अपनी गरीबी से और इन परेशानियों से घबरा नहीं रही हैं और अपने दोस्त सुहानी के साथ शहर जाने के लिए निकल जाती है। वैसे यार आराधना, तूने बहुत अच्छा किया जो तूने मेरी ऑफर मान ली। अब देखना वहाँ पर जब तुम पांचों बहनें काम करोगी तो तुम्हारी गरीबी यूं ही छूमंतर हो जाएगी। अरे बेटा कहाँ जा रही हो, रुको मेरी बात सुनो। मैं और मेरे दोनों बच्चे बहुत समय से भूखे हैं, कुछ नहीं खाया और इस रास्ते से कोई आता जाता भी नहीं है। लगता है ऊपर वाले ने हमारी सुन ली। बेटा क्या तुम हमें कुछ खाने के लिए दे सकती हो, बहुत भूख लगी है। अरे बुढ़िया, तुझे दिखाई नहीं दे रहा, यह रास्ता शहर जाने के लिए है और हम शहर जा रहे हैं और हमारे पास सिर्फ इतना ही है जिससे हम अपना पेट भर सकें। अगर हम अपना खाना तुझे दे देंगे तो हम भूखे नहीं रह जाएंगे, हम क्या खाएंगे? इसलिए हम तेरी मदद नहीं कर सकते, किसी और से मदद मांगना। आराधना, ये भिखारी लोग भी पागल होते हैं, जब देखो हाथ फैलाकर खड़े हो जाते हैं। नहीं नहीं सुहानी, ऐसे नहीं कहते। हम तो शहर चले जाएंगे और वहां जाकर हमें कुछ ना कुछ खाने के लिए मिल ही जाएगा। लेकिन यह अम्मा और उनके बच्चे न जाने कब से भूखे हैं, इनकी हालत तो देखो। देखो तुम्हें कुछ नहीं देना तो मत दो, लेकिन हम पांचों बहनें अपने हिस्से का खाना इन्हें दे रहे हैं। अगर हम 2 दिन भूखे रह लेंगे तो मर नहीं जाएंगे। सपना, काजल, नैना, सुनैना, दे दूँ ना अपने हिस्से का खाना? हाँ दीदी, यह कोई पूछने वाली बात है? हम गरीब गरीब की भूख नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा? सुहानी अपने हिस्से का खाना नहीं देती, लेकिन पांचों बहनें अपने हिस्से का खाना दे देती हैं। और वह अच्छी तरह से जानती थी कि शहर जाने में 2 दिन लग जाएंगे और उन्हें 2 दिन तक भूखा रहना पड़ेगा। लेकिन वह उस बूढ़ी औरत की मदद कर कर सुहानी के साथ थोड़ा और आगे चलती हैं तो रास्ते में एक जख्मी हिरण मिलता है, जिसे देखकर सुहानी तो पांचों बहनों को अकेला छोड़कर वहां से रफू चक्कर हो जाती है।
अरे यार, ये रहा फैक्ट्री का एड्रेस, तुम चली जाना, मैं तो अपने घर वापस जा रही हूँ। पता नहीं इस जंगल में और क्या क्या मिलने वाला है, यहाँ पर कितनी ज़्यादा बदबू आ रही है। अगर तुम्हें जाना है तो तुम जाओ, मैं तो कल अपने पापा के साथ बस से चली जाऊंगी। ऐसा कहकर सुहानी पांचों बहनों को जंगल में अकेला छोड़कर वहां से रफू चक्कर हो जाती है और पांचों बहनें उस जख्मी हिरण की बहुत सेवा करती हैं। आसपास की झाड़ियों से जड़ी बूटियां लेकर आती हैं, उसके जख्मों पर लगाती हैं और उसे पानी भी पिलाती हैं। और जैसे ही वह ठीक होता है एक सुंदर परी के रूप में बदल जाता है। हिरण को परी के रूप में देखकर पांचों बहनें चौंक जाती हैं। तुम पांचों बहनें बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो, तुमने अपने हिस्से का खाना उस बूढ़ी औरत को दे दिया जो इतने समय से भूखी थी। मुझ जैसे जख्मी हिरण के अंदर से इतनी ज़्यादा बदबू आ रही थी जिसे देख देख कर यहाँ से सब भाग रहे थे। तुमने उसे नज़रअंदाज नहीं किया बल्कि उसकी सेवा की। तुम पांचों बहनों का दिल बहुत सुंदर है, बिल्कुल शीशे की तरह साफ है। अब मैं अपने पांचों जादुई सूट तुम पांचों बहनों को दे सकती हूँ। परी जी, आपके जादुई सूट हमारे कुछ समझ में नहीं आ रहा, आप क्या कह रही हैं? और जब आप अगर परी थी तो आपने जख्मी हिरण का रूप क्यों ले रखा था? वो इसलिए क्योंकि मुझे पृथ्वी के ऐसे पांच अच्छे इंसानों को अपने जादुई सूट देने थे जिनका वह गलत इस्तेमाल ना कर सके, उनसे लालच ना कर सके, जिनका मन साफ हो, और इसलिए मैंने अपना वह रूप ले रखा था। अब मुझे पृथ्वी की पांच ऐसी बहनें मिल चुकी हैं जिनके अंदर बिल्कुल भी लालच नहीं है, दूसरों के प्रति प्यार है और दूसरे के दुख दर्द को समझती हैं। यह लो तुम पांचों बहनें जादुई सूट, इनका अच्छे से ख्याल रखना, लालच मत करना और अपने साथ साथ गरीब और परेशान लोगों की भी मदद करना, क्योंकि अब मैं पृथ्वी पर दोबारा नहीं आऊंगी। परी की बातें सुनकर पांचों बहनें बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती हैं और वह परी पांचों बहनों को जादुई सूट देकर वहां से अदृश्य हो जाती है। और अब पांचों बहनें शहर नहीं जाती, अपने घर वापस आ जाती हैं और अपनी माँ को जादुई सूट के बारे में बताती हैं। जादुई सूट के बारे में सुनकर सुजाता भी बहुत खुश होती है और पांचों बहनों को अपने अपने जादुई सूट से कुछ ना कुछ मिलता है, सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात, पैसा, रुपया, सब कुछ। लेकिन सुजाता और पांचों बहनें जादुई सूट से लालच नहीं करती, वह अपने लिए एक शानदार घर लेती हैं और इस तरह सब एक साथ हंसी खुशी अपनी जिंदगी व्यतीत करते हैं। बहुत समय पहले की बात है, किशनगंज नामक गांव में सुमन एक विधवा गरीब औरत अपनी पांच बेटियों के साथ एक छोटी सी झोपड़ी में रहा करती थी। सुमन की सबसे छोटी बेटी जब 1 साल की थी तभी उसका पति सुमन और अपनी पांचों बेटियों को इस दुनिया में अकेला छोड़कर चला जाता है। पति के जाने के बाद सुमन को बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और वह अपनी बेटियों का पालन पोषण के लिए बहुत मेहनत करती थी, तब जाकर उन्हें दो समय का खाना खिला पाती थी।
ऐसे ही कठिनाइयों से भरा सुमन और उसकी पांचों बेटियों का जीवन चल रहा था। एक दिन अचानक जहां पर सुमन की झोपड़ी थी उस जंगल में जंगली जानवर आ जाते हैं। मेरी प्यारी बच्चियों, जल्दी से अपना ज़रूरत का सामान लो और यहाँ से निकलो। इस जंगल में जंगली जानवर आ गए हैं, उनका शिकार होने से पहले पहले हमें यहाँ से निकलना होगा। चलो मेरी प्यारी बच्चियों, कहीं और अपना बसेरा करते हैं। सुमन अपनी पांचों बेटियों को और ज़रूरत का सामान लेकर अपनी वह छोटी सी झोपड़ी खाली कर कर दूसरी जगह जाने के लिए निकल जाती है कि तभी रास्ते में चारों तरफ से उन्हें जंगली जानवर घेर लेते हैं। सुमन अपनी पांचों बेटियों पर आंच भी नहीं आने देती और वह डटकर उनका सामना करती है। बड़े मोटे डंडे से उन्हें मारकर भगा देती है, लेकिन सुमन पूरी तरह से जख्मी हो जाती है। वह खून में लहूलुहान थी। अपनी माँ की ये हालत देखकर पांचों बहन बहुत ही ज्यादा रोती हैं। तभी सुमन अपनी बेटियों से कहती है, मेरी प्यारी बच्चियों, मेरे इस दुनिया से जाने के बाद तुम्हारा कोई नहीं है। मैं इस दुनिया से जाने से पहले पहले तुम्हें किसी के पास छोड़कर जाना चाहती हूँ ताकि कोई तुम्हारी देखभाल कर सके। नहीं नहीं माँ, आपको कुछ नहीं होगा। आप हमारे लिए आज तक कितना कुछ करती आ रही हैं। एक माँ ही तो होती है जो अपने बच्चों की ढाल बनकर हमेशा उनकी रक्षा करती है। आपने पिताजी के जाने के बाद हमें कभी भूखा नहीं सोने दिया और आज भी इन जंगली जानवरों से हमारी जान बचाई। माँ, माँ, हम आपके बिना नहीं रह पाएंगे। आप हमें छोड़ के नहीं जा सकती। तारा से तारा, नैना सुनैना को देखिए, वो आपके बिना कैसे रहेंगी माँ। नहीं माँ, आप हमें छोड़ के नहीं जा सकती। सुमन अच्छी तरह से जानती थी कि उसकी बेटियां चाहे कितना भी रो लें, कितना भी तड़प ले, लेकिन अब वह अपनी बेटियों की देखभाल करने के लिए और जीवित नहीं रह सकती और वह अपनी पांचों बेटियों को सुरक्षित जगह पहुंचाने के लिए ऐसी जख्मी हालत में कोई जगह ढूंढती है कि तभी उसे एक बूढ़ी औरत नजर आती है। वह उसके पास जाती है। सुमन को जख्मी देखकर वह बूढ़ी औरत उसके जख्म साफ करती है। तभी सुमन उससे कहती है, आप मुझे भली और अच्छी औरत नज़र आ रही हैं। इस भरी दुनिया में मेरी पांचों बेटियों का कोई नहीं है और मुझे नहीं लगता और मैं जी पाऊंगी। क्या मेरे जाने के बाद आप मेरी बेटियों का ख्याल रख सकती हैं?
अरे बेटा, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? पांच पांच लक्ष्मियां मेरे घर में रहेंगी, इससे बड़ी सौभाग्य की बात मेरे लिए क्या ही हो सकती है। मेरा इस दुनिया में अपना कोई नहीं है। पांच पांच बेटियों को पालकर मैं तो धन्य ही हो जाऊंगी। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं उनका बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी। वह बूढ़ी औरत सुमन से उसकी पांचों बेटियों को पालने का वादा कर लेती है और सुमन अपनी पांचों बेटियों को उस बूढ़ी औरत के पास छोड़कर इस दुनिया से चली जाती है। अपनी माँ के इस दुनिया के जाने के बाद पांचों बहनें बहुत ही ज़्यादा फूट फूट कर रोती हैं। शाम को पांचों बहन खाना खाने बैठती हैं तो खाना बहुत कम था। अरे ये क्या, आधी वो भी सूखी हुई रोटी? आपने तो माँ से वादा किया था कि आप हमारा अच्छे से ख्याल रखेंगी, ऐसे ख्याल रखोगी आप हमारा, आधी रोटी खिलाकर वो भी सूखी हुई। हम आपको एक बात अच्छी तरह बता दें, हमारी माँ गरीब जरूर थी लेकिन उसने कभी हमें भूखा नहीं सोने दिया और तुम पहले ही दिन हमें इतना कम खाना दे रही हो, आगे का पालन पोषण कैसे करोगी पता नहीं। माँ भी हमें इस गरीब बुढ़िया के पास क्यों छोड़कर चली गई, पता नहीं ये हमारा पालन पोषण अच्छी तरह कर भी पाएंगी या नहीं। मेरी प्यारी बच्चियों, मैं समझ सकती हूँ कि तुम्हें भूख लगी होगी, लेकिन आज इतना ही खाना है, आज थोड़ा खाना खाकर ही गुजारा कर लो, कल मैं तुम्हें पेट भर कर खिलाऊंगी। यह तो बस मैंने अपने लिए बनाया था और मैं अपना पालन पोषण करने के लिए एक ज़मींदार के यहाँ काम करती हूँ। मैं उनसे उधार पैसे ले लूँगी, लेकिन तुम्हें भूखा नहीं रहने दूंगी। लेकिन बेटा आज इसी में गुजारा कर लो। अरे कलावती माँ, आप इतना परेशान क्यों होती हैं? आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है। तारा सितारा नैना सुनैना, यह क्या बदतमीजी है? अपने बड़ों से क्या इस तरह से बात करते हैं? माँ ने क्या हमें यही सिखाया है? हमें तो इनका धन्यवाद करना चाहिए। हमें सर छुपाने के लिए छत दी और अपने खाने में से हमें खाना खिला रही हैं। आज की दुनिया में भला कोई दूसरे के बारे में इतना सोचता है क्या? सपना बात को संभालते हुए अपनी चारों बहनों को चुप कर देती है और पांचों बहनें थोड़ा थोड़ा खाना खाकर और पानी पीकर सो जाती हैं। ऐसे ही समय बीत रहा था। सपना तो कलावती देवी के कामों में हाथ बटाती थी, लेकिन चारों बहनें वह तो बस खेलने कूदने में ही लगी रहती थी और बस कभी किसी चीज़ में और कभी किसी चीज़ में कमी निकालती रहती थी। ऐसे ही एक दिन नैना सुनैना का जन्मदिन आने वाला था और वह कलावती देवी से कहती हैं, कल हमारा जन्मदिन है लेकिन हमारे पास अच्छी ड्रेस नहीं है, क्या आप हमारे जन्मदिन पर हमें गाउन दिलवा सकती हैं? इतने दिन से आपने हमें वैसे भी कपड़े नहीं दिलवाए, कम से कम हमें हमारे जन्मदिन पर तो गाउन दिलवा ही देना। हमें हर साल हमारी माँ जन्मदिन पर नए गाउन दिलवाती थी।
हाँ हाँ, क्यों नहीं मेरी प्यारी बेटियां, कल तुम्हारा जन्मदिन है, यह तो बहुत अच्छी बात है। सपना बिटिया, घर को ज़रा अच्छी तरह सजा देना और मैं ज़मींदार से पैसे उधार लेकर आऊँगी, अपनी बेटियों के लिए नए गाउन लेकर आऊँगी और केक भी। ठीक है बिटिया? कलावती पांचों बहनों को खुश देखना चाहती थी, इसलिए वह पूरी कोशिश करती थी कि वह खुश रहें। कलावती जमींदार के यहाँ जाकर काम करती है और कुछ पैसे उधार लेती है और वह बहुत खुश होती है। और वह घर आ रही होती है कि तभी रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। जो पैसे वह उधार लेती है वह सब उसके इलाज में लग जाते हैं। अब कलावती नैना और सुनैना का जन्मदिन भी सेलिब्रेट नहीं कर पाती, उनके लिए गाउन भी नहीं खरीद पाती। और जब कलावती घर आती है तो सपना देखकर चौंक जाती है। कलावती माँ, यह आपको क्या हो गया? आपको तो कितनी ज्यादा चोट लगी है। कुछ नहीं, सब ड्रामा है। हम पांचों बहनों से छुटकारा पाना चाहती हैं, इसलिए ये ड्रामा कर रही हैं। नैना, ज़बान संभाल कर बात करो, ये तुम क्या कह रही हो? कभी भी कुछ भी कहना शुरू कर देती हो। तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा कलावती माँ को कितनी ज्यादा चोट लगी है और तुम अनाप शनाप बोले जा रही हो। अगर ये सुन लेती तो इन्हें कितना बुरा लगता। शांत खड़ी रहो बिल्कुल। अरे कुछ नहीं बेटा, काम कर कर वापस आ रही थी और मैंने तो नैना और सुनैना के जन्मदिन के लिए ज़मींदार से पैसे भी उधार लिए ताकि मैं अपनी प्यारी बेटियों का जन्मदिन बना सकूं। नैना सुनैना, मुझे माफ़ कर देना, मैं तुम्हारे लिए गाउन खरीद नहीं पाई और ना ही केक। अब तो लगता है कि मैं काम करने भी नहीं जा पाऊंगी। अब मैं तुम्हारा पालन पोषण कैसे करूंगी? मुझे माफ़ कर दो मेरी प्यारी बच्चियों। ये कौन सी बड़ी बात है, वो तो मैंने तारा सितारा और नैना से पहले ही कहा था कि आप चाहे कोई भी ड्रामा करेंगी लेकिन हमारा जन्मदिन सेलिब्रेट नहीं करोगी। ठीक ही कहा था मैंने। और अब तो जन्मदिन सेलिब्रेट करना तो बहुत दूर की बात है, अब तो हमें भूखा मरना पड़ेगा। पहले रूखी सूखी खाकर अपना गुजारा कर तो रहे थे, लेकिन अब तो वो भी नहीं मिलेगा। आप घर पर बैठ जाओगे, चारपाई पर पड़ी रहोगी। पता नहीं माँ को भी हमें यही गरीब बुढ़िया मिली थी हमारी जिम्मेदारी देने के लिए। किसी बड़े घर में दी जाती हमारी जिम्मेदारी तो आज ऐश कर रहे होते। इस तरह से टुकड़ों में तो अपनी जिंदगी नहीं जीते। सुनैना, तुम्हें अपने जन्मदिन और खाने पीने की लगी है और यहाँ कलावती माँ को कितनी ज़्यादा चोट लगी है और तुम खाने और अपने गाउन केक ये सब क्या बातें कर रही हो। हम पांचों बहनों का पालन पोषण करने के लिए कलावती माँ कितनी ज़्यादा मेहनत करती हैं। उनकी इतनी उम्र भी नहीं है काम करने की, लेकिन फिर भी वह हम पांच पांच बहनों का पालन पोषण कर रही हैं। और तुम्हारा जन्मदिन सेलिब्रेट के लिए उन्होंने पैसे भी उधार लिए थे, फिर भी तुम।
हमारी ही गलती है कि हम पांचों बहन घर में बैठकर और अपनी बूढ़ी माँ को काम करने भेज रहे थे, लेकिन अब हम इस गलती को सुधारेंगे। कलावती माँ, आप आराम करेंगी और हम काम करेंगे। सपना अपनी चारों बहनों को बहुत बातें सुनाती है और अब वह काम करने का फैसला करती है और अगले दिन अपनी चारों बहनों को जमींदार के यहाँ काम करने ले जाती है। जमींदार एक खेतों में पांचों बहनों को काम करने के लिए कहता है। सपना तो मेहनत और लगन से काम कर रही थी, लेकिन चारों बहनें आराम से एक जगह बैठी थी। तभी सपना कहती है, तुम चारों इतनी आराम से क्यों बैठी हो? जमींदार की बात भूल गई क्या? उसके उधार पैसे चुकाने हैं। कलावती माँ की दवाइयाँ और खाने के लिए भी तो पैसे चाहिए, इसलिए काम करो। 5 दिन के अंदर अंदर हमें इस खेत को साफ करना है। अगर तुम इस तरह से आराम से बैठी रहोगी तो खेत साफ नहीं हो पाएगा, फिर हम खाएंगे क्या? उधार पैसे कैसे चुकाएंगे? अरे यार, ये सपने दीदी कुछ ज्यादा ही उस बुढ़िया की साइड नहीं ले रही। हम उस बुढ़िया के लिए काम क्यों करें? मैंने बचपन से लेकर आज तक कोई काम नहीं किया, मुझसे तो ये काम वाम नहीं होता। इतना ज्यादा बड़ा तो ये खेत है, 5 दिन में कैसे साफ करेंगे? और उस बुढ़िया ने अपने लिए पैसे उधार लिए थे, उसके इलाज में वह पैसे लगे हैं, हम क्यों उसके पैसे उधार के चुकाएं? तारा तो बिल्कुल ठीक कह रही है, काम तो मुझसे भी नहीं हो रहा, क्या करें यार। <laughs> मेरे पास एक आइडिया है काम से बचने का, चलो ड्रामा करते हैं। चारों बहन काम से बचने के लिए चक्कर खाकर नीचे गिर जाती हैं और वह यह सब ड्रामा कर रही थी। यह सब देखकर सपना घबरा जाती है। जब वह होश में आती हैं तो चारों कहती हैं, दीदी इतनी तेज धूप और ऊपर से इतना ज़्यादा काम, मुझसे तो उठा भी नहीं जा रहा और भूख भी बहुत लग रही है, दीदी चक्कर आ रहे हैं। इसी तरह एक एक कर कर चारों बहनें ड्रामा करती हैं। बेचारी सपना अपनी बहनों को घर भेज देती है और खुद अकेले ही खेतों को साफ करती है। वह 5 दिन लगातार अकेली सुबह से लेकर शाम तक खेतों में काम करती। ऐसे ही एक दिन सपना काम कर कर घर वापस आ रही थी कि तभी वह देखती है कि एक जख्मी हिरण करहा रहा था। वह उसकी मदद के लिए उसे अपने घर लेकर आ जाती है। चारों बहनें देखकर कहती हैं, छी दीदी, इस हिरण के अंदर से कितनी ज्यादा बदबू आ रही है, आप इसे क्यों उठा कर लेकर आ गई? जाइए, जहाँ से उठा के लेकर आई हैं वहीं फेंक कर आइए, बहुत बदबू आ रही है, छी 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 छी, बहुत बदबू आ रही है। सुनैना, यह बेचारा जानवर बोल नहीं सकता, लेकिन इसे चोट लगी है, दर्द हो रहा होगा। यह भी इंसानों की तरह सांस लेते हैं, इन्हें भी हमारी तरह दर्द होता है। यह बेचारे बोल नहीं सकते, हमें इनके दर्द को समझना चाहिए। जाओ जल्दी से हल्दी का लेप लेकर आओ। नहीं लेकर आओगी? ठीक है, अगर इतनी ही ज्यादा बदबू आ रही है तो बाहर आने की जरूरत नहीं है।
सपना की चारों बहनें अंदर चली जाती हैं। वह हिरण की बिल्कुल भी मदद नहीं करती। सपना हल्दी का लेप बनाती है और हिरण को लगाती है और उसकी बहुत सेवा करती है। सेवा करते करते बहुत समय हो जाता है, लेकिन वह ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा था। तभी सपना जख्मी हिरण से कहती है, प्यारे हिरण, तुम्हारी सेवा करते करते आज मुझे पूरे 20 दिन हो गए, लेकिन तुम्हारे जख्म ठीक ही नहीं हो रहे। तुम्हें इस दर्द में कराहता हुआ देखकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बहुत दुख होता है। और मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि तुम्हें एक अच्छे डॉक्टर को दिखा सकूं। मैं क्या करूं, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। सपना, तुम बहुत अच्छी हो। मैंने देखा कि तुमने किस तरह मेरी सेवा की। मैं कोई आम हिरण नहीं हूँ, मैं बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली जादुई हिरण हूँ। मैं एक काली शक्ति की चपेट में आ गया। ये काली शक्ति तभी नष्ट हो सकती है जब पांच बहनें अपना थोड़ा थोड़ा खून मुझे दें। तुम पांच बहनें हो, क्या तुम मुझे अपना थोड़ा थोड़ा खून देकर मुझे इस काली शक्ति से मुक्त कर सकती हो? तो जैसे बदबूदार सड़े हुए हिरण को हम अपना खून देंगे, ये तेरी गलतफहमी है। हम तुझे अपने खून की एक बूंद भी नहीं देने वाले। अगर तू मरता है तो मर जा हमारी बला से, और वैसे भी तुझ जैसे सड़े हुए हिरण को मर जाना ही चाहिए। देखो मेरी प्यारी बहनों, अगर हम इस मासूम जानवर की जान बचाने के लिए अपना थोड़ा थोड़ा खून दे देंगे, इसे काली शक्ति से मुक्त कर देंगे, तो इसमें बुराई ही क्या है। मेरी प्यारी बहनों, हमें मुसीबत में आए लोगों की, जानवरों की, पक्षियों की मदद करनी चाहिए। यही इंसानियत होती है। हमें इस वक्त इस जख्मी हिरण की मदद करनी चाहिए, इसे काले साए से निकालना चाहिए। ये हमारा कर्तव्य है, यही इंसानियत है। हिरण, अगर मेरी प्यारी बहन तुम्हें अपना खून नहीं दे सकती तो कोई बात नहीं, मैं अपना खून देने के लिए तैयार हूँ। सपना इतना ही कह पाती है कि तभी वह हिरण एक सुंदर परी का रूप ले लेता है। उस हिरण को परी के रूप में आता देख पांचों बहनें और कलावती चौंक जाती हैं। तभी वह परी कहती है, सपना, तुम बहुत अच्छी लड़की हो, हमेशा सबकी मदद करती हो। मैं तो बस तुम्हारी परीक्षा ले रही थी। मैं हमेशा अच्छे लोगों की मदद करती हूँ। तुम्हारी अच्छाई का फल तुम्हारी बहनों को भी मिलेगा। मैं तुम पांचों बहनों को जादुई फ्रॉक देती हूँ। जादुई फ्रॉक से तुम कुछ भी मांग सकती हो, लेकिन बस इतना ध्यान रखना कि तुम जादुई फ्रॉक की मदद से अपने साथ साथ औरों की भी मदद करोगी। अगर तुमने दूसरों की मदद नहीं की तो तुम्हें उसके दुष्ट परिणाम भी भुगतने पड़ सकते हैं। परी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम पांचों बहनों को जादुई फ्रॉक देने के लिए। देखा नैना सुनैना, तारा सितारा, अच्छाई का फल अच्छा ही होता है। इसलिए हमें हमेशा दूसरों की मदद के लिए आगे खड़े रहना चाहिए, क्योंकि उसका परिणाम हमें एक ना एक दिन ज़रूर मिलता है।
सपना परी को धन्यवाद कहकर और परी पांचों बहनों को जादुई फ्रॉक देकर वहां से अदृश्य हो जाती है। जादुई फ्रॉक आने के बाद चारों बहनों के अंदर और भी ज्यादा लालच और घमंड आ जाता है और वह सपना और कलावती को छोड़कर शहर में आ जाती हैं और शहर आकर ऐशो आराम वाली जिंदगी जीती हैं और किसी की भी मदद नहीं करती। ऐसे ही एक दिन चारों बहनें एक पार्टी में जा रही थी कि तभी एक बूढ़ी औरत उनके पास आकर कहती है, अरे बेटा, कुछ खाने के लिए है क्या? बहुत भूख लगी है, बहुत समय से कुछ खाया नहीं। चल चल भिखारन, हमारा रास्ता छोड़, हमें पार्टी में जाने के लिए देरी हो रही है। हम तेरी कोई मदद वदद नहीं करेंगे और हम तेरी मदद करने में अपना समय क्यों बर्बाद करें, हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं है। और अगर तुझे भूख लगी है तो जा, भूखी मर जा, हम तेरी मदद नहीं करेंगे। और वैसे भी हम अपने जादुई फ्रॉक से सिर्फ एक ही बार कुछ मांग सकते हैं और वो हम अपने लिए मांगेंगे, तो जैसे भिखारन के लिए नहीं। चल हट यहाँ से। चारों बहन बस इतना ही कह पाती हैं कि चारों बहनों के जादुई फ्रॉक गायब हो जाते हैं और वह फटे पुराने कपड़ों में आ जाती हैं और वह बहुत ही ज़्यादा गरीब हो जाती हैं। खुद को इतना ज़्यादा गरीब देखकर चारों बहन बहुत रोती हैं। और वहीं दूसरी तरफ सपना अपने जादुई फ्रॉक की मदद से अपने साथ साथ औरों की भी मदद कर रही थी और कलावती देवी के साथ एक हंसी खुशी जिंदगी व्यतीत कर रही थी। और यहाँ चारों बहनें गरीबी में अपना जीवन यापन कर रही थी। अब उनका मुंह नहीं था अपनी बहन के पास आने का और उन्हें उनकी की सज़ा और उनके लालच की सज़ा बहुत अच्छी तरह मिल जाती है।